आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, study glows पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये मैं मैंने सोचा था कि पहले वर्ल्ड हिस्ट्री को, मॉडर्न वर्ल्ड हिस्ट्री को 20 लेक्चर्स तक एक्सटेंड करूंगा, लेकिन अब ये 25 तक जाएगा, ठीक है। तो इसमें मैं बहुत सारी चीज़ें कवर करने वाला हूँ। तो आज हम देखेंगे berlin wall को, ठीक है। देखिए, इससे पहले मैंने कोल्ड वॉर पे लेक्चर लिया था, फिर हम berlin wall को देखने वाले हैं और उसके बाद हम देखेंगे डिसइंटीग्रेशन ऑफ यूएसएसआर, ठीक है। तो ये तीन लेक्चर साथ में आप देखिएगा तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो berlin wall छोटा सा ही लेक्चर है, देखते हैं क्या हुआ। ट्विटर पे मैं आ गया हूँ, ये रही मेरी आईडी। जो pdf है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो आप टेलीग्राम चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। देखिए, berlin wall क्या है। berlin wall बेसिकली एक दीवार खड़ी हो गई। तभी ये ऐसा नहीं है जैसे आपके घर की दीवार होती है, बाकायदा पूरा फोर्टिफाइड बॉर्डर था, फेंसेस लगी हुई थी, तारों पे करंट आते थे, ठीक है, और बहुत मुश्किल था बहुत क्रॉस करना। तो 13 अगस्त, डेट याद रखिएगा, 13 अगस्त 1961 से लेके 9 नवंबर 1989। मैंने पिछले लेक्चर में 8 नवंबर बोल दिया था तो थोड़ी गलती हो गई थी, ठीक है। तो 13 अगस्त 1961 से लेके 9 नवंबर 1989 तक, ठीक है। 9 नवंबर और 13 अगस्त, भारत की आजादी के दो दिन पहले, याद रहेगा, और 9 नवंबर, ठीक है। तो ये दो डेट याद रखिएगा, 1961 से लेकर 1989 तक, ठीक है। तो क्या था मसला, देखिए वर्ल्ड वॉर टू खत्म हुआ। वर्ल्ड वॉर टू जैसे ही खत्म हुआ, कर्मों की सजा तो मिलती ही है, आपको पता ही है हिटलर ने क्या कर दिया था। उसके बाद बहुत लोगों को नुकसान हुआ, बहुत सारे देशों को नुकसान हुआ, करोड़ों करोड़ों लोग मारे गए, ज्यूइश होलोकॉस्ट हुआ। तो जर्मनी को चार ऑक्यूपेशन जोन में बांट दिया गया। मतलब देखिए, एलाइड फोर्सेस जो थे उसमें कौन कौन थे, यूके, फ्रांस, अमेरिका और यूएसएसआर और चाइना। चाइना को तो चलिए आप छोड़ ही दीजिए क्योंकि चाइना में इधर सिविल वॉर चल रहा था, लेकिन बाकी चार नेशन जीत के आए थे। तो इन्होंने जर्मनी को आपस में बांट लिया, जिसको बोला गया ऑक्यूपेशनल जोन्स। अब ये आप देख सकते हैं, ठीक है, ये देख सकते हैं, ये है आपका वेस्ट जर्मनी, समझ रहे हैं, ये सॉरी ये है आपका ईस्ट जर्मनी, ठीक है, ये वाला ईस्टर्न साइड में है ना, ये आपका ईस्ट जर्मनी, ये इधर सोवियत है इसीलिए ईस्ट जर्मनी इसको बोला गया जा रहा है। और ये बाकी आप इसको हटा दीजिए, जो पिंक में आप इसको बिल्कुल अलग रखिए, ये पूरा है आपका वेस्ट जर्मनी, ठीक है। यहीं पे प्रॉब्लम शुरू हो गई। 1947 याल्टा कॉन्फ्रेंस हुई और वहां पे ये फैसला किया गया कि हम इसको बांट लेंगे, ठीक है। तो ये ऊपर वाला जो आप देख रहे हैं ना, ये है ब्रिटिश जोन, ठीक है, ये जो आ, क्या कहते हैं इसको, डार्क येलो, डार्क येलो कहेंगे नहीं, क्रीम कलर, ये है ब्रिटिश जोन के पास, ठीक है। मतलब ये वाला जो एरिया है ये ब्रिटिशर कंट्रोल करते थे, ये नीचे वाला जो एरिया है ये अमेरिका कंट्रोल करता था, और ये जो ब्लू वाला एरिया ये फ्रांस कंट्रोल करता था, और इसी को पूरा बोला गया वेस्ट जर्मनी, और ये है आपका ईस्ट जर्मनी, समझ गए। तो ये चार ऑक्यूपेशनल जोन में बट गए, ठीक है, चलिए सही है। लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम तो बहुत ज्यादा थी। देखिए प्रॉब्लम्स इसलिए ज्यादा थी, मैं आपको यहां पे समझा देता हूं। देखिए जर्मनी की कैपिटल है berlin, और berlin जो था वो आप देख सकते हैं ना सोवियत के कंट्रोल में है, ये मैंने आपको पिछली बार भी बताया था। और ये है आपका आयरन कर्टेन, ठीक है, ये जो अमेरिका के साथ थे, ठीक है, वेस्ट में जो अमेरिका के साथ थे, जो जिसमें यूरोप था और, और भी बहुत सारे देश थे, वो आपको ब्लू में दिख रहे हैं, और बाकी ये जो पिंक में है ये सोवियत के साथ है। अब देखिए अच्छी बात यह थी, जो वेस्ट वर्ल्ड था वो काफी लिबरल था, वहां पे कैपिटलिज्म था, वहां पे वर्किंग कंडीशन बहुत अच्छी थी, वहां पे डेमोक्रेसी थी सबसे बड़ी बात। लेकिन सोवियत में वन पार्टी रूल था, ठीक है। ज्यादातर जितने भी देश, पोलैंड, चेकोस्लोवाकिया, वहां पे सोवियत की ही जो सरकारें होती थी यहाँ पे, ठीक है, पोलैंड में जैसे चेकोस्लोवाकिया में डिक्टेटर और इधर रोमानिया में डिक्टेटर, ये सब सोवियत इनकी पपेट सरकार होती थी, इन्हीं के इशारों पे नाचती थी। तो आप समझ रहे हैं, तो सोवियत बेसिकली अपने जो देश हैं, मतलब जो सोवियत में आते हैं पंद्रह देश, उसको तो कंट्रोल करता ही करता था, बाकी सारे देशों को कंट्रोल करता था, ठीक है। प्लस यहाँ पे दोस्तों कई बार रेवोल्यूशन हुए, जैसे हंगरी में 1956 का रेवोल्यूशन हुआ, चेकोस्लोवाकिया में 1968 में पराग स्प्रिंग आया, लेकिन सोवियत ने अपनी आर्मी भेज के इनको सप्रेस करा दिया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे पूरा सोवियत का कंट्रोल था, प्रेस यहाँ पे कुछ नहीं बोल सकती थी, लोगों की फ्रीडम नहीं थी। लेकिन यहाँ पे वर्किंग कंडीशन बहुत बढ़िया। अब जो यंग लोग थे सोवियत के, वो जाने लगे क्रॉस करके वेस्ट जर्मनी, समझ रहे हैं, ये वेस्ट जर्मनी जाने लगे। berlin जो है, berlin सोवियत के पास था, berlin भी ईस्ट berlin और वेस्ट berlin, हालांकि ये सोवियत के पास था, लेकिन फिर भी ये ब्लू वाला जो है वो वेस्ट berlin और ये रेड वाला ईस्ट berlin। ये ईस्ट berlin सोवियत के पास था, वेस्ट berlin जो था वो अमेरिका रूल करता था, अमेरिका, फ्रांस और ब्रिटेन। तो यहां पे होता क्या था, जैसा कि मैंने बताया कि सोवियत का रूल ऐसा हो गया था कि सब लोग वेस्ट जर्मनी या फिर वेस्ट berlin जाने लगे, क्योंकि वहां पे कंडीशन बहुत अच्छी थी, समझ रहे हैं। तो ये सोवियत को नागवार, नागवार गुजर रहा था बार बार। तो फिर उसने, आपको पता ही है, मैंने पिछली बार भी डिस्कस, डिस्कस किया था कि berlin ब्लॉकेड 1948 में लगा दिया। उसके बाद ये पसंद नहीं आया, जो अब अमेरिका, फ्रांस और ब्रिटेन थे, उनको बिल्कुल भी, ये अभी मैं दिखाऊंगा अच्छे से, उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। और अल्टीमेटली हम ये देखते हैं कि यहां पे अमेरिका, फ्रांस और ब्रिटेन ने साथ में मिलके हवा से सप्लाई गिराई नीचे, ठीक है, और बहुत सारे लोगों को फीड किया। लेकिन अल्टीमेटली 1949 में सोवियत को अपनी बात का रियलाइज हुआ। ब्लॉकेट मतलब क्या हुआ कि मूड खराब हो गया था, सोवियत का मूड खराब हो गया था कि लोग यहाँ पे क्रॉस करके जा रहे हैं और ये पूरा एरिया हमारा है, तो सोवियत ने उठा के ब्लॉकेट लगा दिया, मतलब सब कुछ बंद कर दिया। वेस्ट berlin पे भी जो अमेरिका और फ्रांस का कब्जा था, अब लोग यहाँ पे नहीं, मतलब वो अब भी हमारे कब्जे में है, ठीक है। तो क्या हुआ कि इधर पूरा एयरलिफ्ट किया गया, एयरलिफ्ट मतलब वही मैंने बताया कि यहाँ पे सप्लाई डाली गई। लेकिन अल्टीमेटली एक साल बाद 1949 आते आते सोवियत को इस बात का रियलाइज हुआ और उसने ये ब्लॉकेट हटा दिया, ठीक है। ये आप देख सकते हैं berlin wall. अच्छा, अब इस पर मैं थोड़ी देर में आता हूं, ठीक है। ये तो हुआ 1949 की बात। अब उसके बाद 1949 के बाद क्या हुआ था कि 1949 से लेकर 1961 तक लगातार लोग ईस्ट से वेस्ट जाते रहे। आप समझ रहे हैं, ईस्ट से वेस्ट, जिसमें इंजीनियर्स थे, टीचर्स, डॉक्टर्स, क्योंकि इनको जो सोवियत के सोवियत के पास जितने नेशंस थे, सोवियत वाला berlin जो है, मैंने बताया ना कि वहां पे हालत बहुत ज्यादा खराब थी, वहां पे फ्रीडम नहीं थी, और इंसान को सबसे ज्यादा चाहिए आजादी, समझ गए। तो जब फ्रीडम नहीं थी तो सबसे बड़ा कॉज यही है कि यहां से लोग जाने लगे। अब ये सोवियत के लिए बड़ी आ, ये बेइज्जती का कारण, इससे क्या मैसेज जा रहा था कि सोवियत जो है वो अच्छे से रूल नहीं कर पा रहा, तभी तो लोग जा रहे हैं ना। और यहां पे वेस्ट में सब कुछ बढ़िया चल रहा है, वेस्ट berlin में हल्को यहां पे क्योंकि ये वेस्ट वेस्टर्न कंट्रीज के पास है तो यहाँ पे डेमोक्रेसी भी है, पैसा भी है, तो लोग अच्छी लाइफ के लिए भाग जाते थे कि हमको यहाँ पे रहने ही नहीं है, वहां पे ज्यादा फ्रीडम है। और जैसे ही वहां पे पहुंचते थे सब बहुत ज्यादा खुश होते थे, ठीक है। बहुत सारे रेजोल्यूशन समिट हुए लेकिन कोई भी फायदा नहीं हुआ, ठीक है। रिफ्यूजीज जो थे वो ईस्ट berlin से वेस्ट berlin लगातार जाते रहे, ठीक है, जिससे सोवियत का अल्टीमेटली मूड खराब हो गया। उन्नीस सौ तिरपन में स्टालिन का देहांत हो ही गया था, निकिता ख्रुश्चेव आ गए थे। निकिता ख्रुश्चेव से अमेरिका के भी रिश्ते बहुत अच्छे नहीं थे, चाइना से तो बहुत खराब रिश्ते थे ही, ठीक है। तो निकिता ख्रुश्चेव की बात करें तो निकिता ख्रुश्चेव ने वॉल बनाना शुरू कर दिया। तेरह अगस्त को उन्होंने मतलब ये पूरा का पूरा जो कंस्ट्रक्शन है वो कंप्लीट कर लिया, ठीक है। मतलब तेरह अगस्त आते आते कंस्ट्रक्शन जो है वो शुरू हो गया और दो हफ्ते में उन्होंने पूरा कंप्लीट कर दिया, ठीक है। और यहां पे अब आपको परमिशन लगेगी क्योंकि ये बहुत एम्बेरसमेंट था सोवियत के लिए भी, और बार बार रिफ्यूजीज का जाना ये एक अच्छा साइन नहीं है। तो निकिता ख्रुश्चेव ने बोला कि रुको बेटा अभी बताते हैं, पूरी की पूरी एक दीवार खड़ी कर दी। अब वो दीवार इस तरीके की थी, पहले क्या था, आसानी से कोई इधर से उधर जा सकता था, कोई रोक टोक नहीं थी, ठीक है, क्योंकि शहर था ना तो इधर से उधर जा सकता था। मान लीजिए आपका शहर है, ठीक है, आप कहीं पे भी जा सकते हैं, लेकिन अगर कोई वॉल खड़ी हो जाए बीच में तो मुश्किल होगी। तो यहां पे ये 150 किलोमीटर की वॉल थी, ठीक है, 150 किलोमीटर के लगभग की वॉल थी, तो काफी बड़ी वॉल थी, ठीक है। 150 किलोमीटर आप समझ रहे हैं ना, भारत में एक शहर से दूसरे शहर का जो पड़ोसी शहर होता है उसके बीच का डिस्टेंस होता है, जो बड़े शहर, दो बड़े शहरों के बीच का, तो इतनी बड़ी वॉल थी ये। तो अगर हम बात करते हैं, ये जो वॉल थी ये बहुत बड़ी थी। तो यहां पे पहले जो था 1961 से पहले यहां पे आराम से कोई भी आ जा सकता था, लेकिन जैसे ही berlin wall खड़ी हुई बहुत सारे चेक पॉइंट्स, आप सब देख सकते हैं ना कि ये कितने बार्ब्ड वायर हैं, और यहाँ पे, यहाँ पे एक इंसान हमेशा रहेगा जो स्क्रूटिनी करेगा, बाकायदा पूरी मिलिट्री तैनात कर दी गई। बारह चेक पॉइंट्स थे, बारह, ऐसे आप नहीं जा सकते थे। हाँ, बहुत जरूरी हो तब आपको जाने दिया जाता था और सब कुछ चेक होता था, ठीक है। तो बारह चेक पॉइंट, इतने सारे चेक पॉइंट्स लगा दिए गए, लेकिन उसके बावजूद लोग अपनी जान जोखिम में डाल के जाते रहे और मरते भी रहे, जेल में भी जाते रहे, ठीक है ना, क्योंकि कई बार सोवियत के गार्ड्स ने पकड़ लिया और इनको जेल में डाल दिया। बहुत सारे रास्ते खोजने लगे कि हम वेस्ट berlin चले जाएं, क्योंकि ईस्ट berlin में हालत बहुत अच्छी नहीं थी। पहले तो खाली एक दीवार थी, लेकिन धीमे धीमे ये बाकायदा जब सोवियत को पता चला कि ये लोग ऐसे नहीं मान रहे हैं, कोशिशें लगातार जारी हैं, तो ये पूरा का पूरा फोर्टिफिकेशन टाइप का कर दिया था कि अब आओ, अब क्रॉस करो, ऐसी की तैसी। तो ये है berlin wall. तो ये उन्नीस सौ इकसठ में खड़ी हो गई, ठीक है। अब नाइनटीन सिक्सटी वन ये कोल्ड वॉर भी शुरू हो गया था। पिछली बार मैंने कोल्ड वॉर का लेक्चर लिया है, वो आप देख लीजिएगा, ठीक है।
अब यहाँ पे इसके बावजूद कई बार कई बार ऐसा हुआ कि लोगों ने इसको पार करने की कोशिश की, लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि कोई भी अगर इसको पार करने की कोशिश करता उसको वहीं मार दिया जाता, ठीक है। अब हम ये देखते हैं कि आ, 1961 से लेकर 1989 तक तो ऐसे ही लगा रहा और बहुत सारे इवेंट्स हुए इस बीच। सोवियत का जो रूल है वो और ज्यादा खतरनाक होता गया, लेकिन जब मिखाइल गोर्बाचेव आए, ठीक है, 1985 में जब मिखाइल गोर्बाचेव जो है वो जब कंट्री के लीडर बने, उन्होंने सब कुछ चेंज कर दिया। कैसे उन्होंने चेंज कर दिया? उन्होंने अपनी दो पॉलिसी, पेरिस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट, ठीक है, ये सब मैंने कवर किया है, कोल्ड वॉर का आप लेक्चर देख लीजिएगा। इसका असर ये हुआ कि यहाँ पे प्रेस सेंसरशिप हटा दी गई, इलेक्शंस होने लगे, लोगों को और राइट्स, और सबसे बड़ी बात है मिखाइल गोर्बाचेव ने ऑफिशियली ये बोल दिया कि अब हम अपनी आर्मी कहीं नहीं भेजेंगे, अगर कहीं पे भी रेवोल्यूशन होगा तो हम आर्मी नहीं भेजेंगे, आप मतलब कहीं पे भी रिबेलियन होगा तो हम अपनी आर्मी नहीं भेजेंगे, इससे बचेंगे। तो मिखाइल गोर्बाचेव थोड़े लिबरल टाइप के लीडर थे। अब हम ये देखते हैं कि 1989, 8 नवंबर 1989 में क्या हुआ कि लोग ऐसे ही सेलिब्रेट करते करते वॉल के पास पहुंच गए, और नहीं 9 नवंबर को ये हुआ कि ऐसे सेलिब्रेट करते करते वॉल के पास पहुंच गए और देखते ही देखते 20 लाख लोग दोस्तों वॉल के पास, दीवार के पास पहुंच गए और इसमें कोई कुछ भी नहीं कर पाया और देखते ही देखते पूरी दीवार को गिरा दी गई, दीवार को मिनटों में तोड़ दिया गया और अल्टीमेटली 1991 आते आते ईस्ट berlin और वेस्ट berlin एक हो गए थे। तो फाइनली हम देखते हैं, ये दोस्तों ऐसा, ये बहुत मुश्किल था, ये उस समय आपको लग रहा है लेकिन ये ऐसा था जैसे आज पाकिस्तान और भारत है ना, ये बिल्कुल वैसे ही था कि वेस्ट berlin अलग है, ईस्ट berlin अलग है। तो जैसे पाकिस्तान और भारत है, किसी दिन ये बॉर्डर हट जाएगा, सब कुछ सब कुछ एक हो जाएगा, ऐसे ही ईस्ट और वेस्ट berlin था। लोगों ने यहाँ पे मोर्चा संभाला और लोग चले गए। हम ये देखते हैं लोगों ने ये पूरी वॉल को तोड़ दिया, समझ रहे हैं। मिखाइल गोर्बाचेव के आने के बाद लोगों का आना जाना बहुत आसान हो गया था। जैसे मतलब मैंने बताया कि मिखाइल गोर्बाचेव की पॉलिसी काफी लिबरल थी, तो आसानी से वो वेस्ट berlin जा सकते थे, वीजा की भी जरूरत नहीं है, ठीक है। मिखाइल गोर्बाचेव का मानना था कि चलो berlin तो एक ही है, क्या दिक्कत है, ठीक है। फिर उसके बाद लोग छुट्टियां मनाने इधर ऑस्ट्रिया और हंगरी जाने लगे, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहां पे जब लोगों का 1985 के बाद, 1961 से लेकर 85 तक बहुत ज्यादा टेंशन थी, लेकिन 85 के बाद जब ये टेंशन कम हुई तब हम ये देखते हैं कि लोगों ने बोला अब हम नहीं सहेंगे और पूरी वॉल को ढहा दिया। 20 लाख लोग, इतने ज्यादा लोग आ गए थे कि भैया वहां पे गार्ड 100 में थे, सैकड़ों में, ठीक है, 100 150, लेकिन 20 लाख के आगे हर कोई बेबस है। तो इस वॉल को पूरा बुलडोजर, हैमर, सब कुछ गिरा दिया गया। फिर रोनाल्ड रीगन ने भी उन्नीस सौ सत्तासी में मिखाइल गोर्बाचेव को बोल दिया था कि दम है तो वॉल गिरा के दिखाओ, ठीक है। मिखाइल गोर्बाचेव और अमेरिका के रिश्ते, मतलब आ, सोवियत और अमेरिका के रिश्ते बहुत सुधर गए थे इस समय, क्योंकि मिखाइल गोर्बाचेव थे। और आपको जान के हैरानी होगी कि मिखाइल गोर्बाचेव को इसमें नोबेल पीस प्राइज मिला है ना। और उसके बाद जब उन्नीस सौ इक्यानवे में डिसइंटीग्रेशन ऑफ यूएसएसआर हुआ और सोवियत में तख्ता पलट हो गया, कम्युनिज्म का एंड हो गया, तो मिखाइल गोर्बाचेव भाग खड़े हुए। मिखाइल गोर्बाचेव बहुत अच्छे लीडर थे, बहुत ही लिबरल लीडर थे, लेकिन वो अमेरिका में ही उन्होंने शरण ली और अमेरिका ने शरण दी भी। तो America was kind enough to grant शरण टू मिखाइल गोर्बाचेव, समझ रहे हैं। और वहीं पे उनकी फिर मृत्यु हुई, वो दोबारा सोवियत आ नहीं पाए, ठीक है।
तो ये थी। तो अल्टीमेटली हम ये देखते हैं कि 9 नवंबर उन्नीस 1989 को इस वॉल को ढा दिया गया। अब इसका आफ्टरमैथ ये हुआ दोस्तों कि इसके बाद वेव ऑफ रेवोल्यूशन शुरू हो गए, ठीक है। बहुत जगह चेको, सबसे पहले तो पोलैंड में रेवोल्यूशन आ गया। अभी मैंने आपको बताया ना, ये फिर से आप मैप में देखिए, मैंने आपको क्या बताया, 1989 से लेकर 1991 तक पोलैंड ने आजादी ले ली सोवियत से, ठीक है। अच्छा एक चीज तो मैं आपको बताना ही भूल गया, अरे यार berlin में ना ये दो berlin, इसको बोला जाता एफआरजी, जो फ्रांस, अमेरिका और ब्रिटेन के पास था, इसको बोला जाता था फेडरल रिपब्लिक ऑफ जर्मनी, और जो berlin जो सोवियत के पास था इसको बोला था जीडीआर, जर्मन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक। इसमें खाली नाम, बस आप नाम पे मत जाइए। देखिए जितनी भी ये जो तानाशाह होते हैं, ये अथॉरिटेरियन स्टेट होती हैं, ये अपनी जो पार्टी होती है उसमें डेमोक्रेसी लगाती ही लगाती है, क्योंकि लोगों को इसी से ही बरगलाया जाता है। लो, यहाँ पे पार्टीज को पता है कि अगर हम पहले से इनको बोल देंगे कि आपको कोई राइट्स नहीं मिलेंगे, वन पार्टी रूल है, तो लोग उसी वक्त क्रांति कर देंगे। तो सारी पार्टी जितनी भी कम्युनिस्ट पार्टी भी उसमें भी आपको डेमोक्रेसी मिलेगा ही मिलेगा, समझ रहे हैं। तो यहाँ पे फेडरल रिपब्लिक ऑफ जर्मनी, ये वेस्ट जर्मनी को बोला जाता था, जो कि अमेरिका, फ्रांस और ब्रिटेन के पास था। और यहाँ पे जीडीआर जो है, ठीक है, जर्मन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, ये सोवियत के पास था, उसको बोला जाता था। तो उसके बाद 1989 से के बाद जो है एक रेवोल्यूशन की लहर फैल गई। दस दिन के अंदर अंदर चेकोस्लोवाकिया में 17 नवंबर को शुरू हुआ, चेकोस्लोवाकिया में 27 नवंबर को रेवोल्यूशन हो गया, चेकोस्लोवाकिया आजाद हो गया, चेक, चेक रिपब्लिक और स्लोवाकिया आजाद हो गए, दोनों अलग अलग हो गए। पोलैंड में रेवोल्यूशन आ गया, ठीक है, हंगरी में, युगोस्लाविया में, रोमानिया में खाली हिंसा हुई थी, बाकी कहीं पे भी हिंसा नहीं हुई थी। और सोवियत ने, मिखाइल गोर्बाचेव ने अपनी आर्मी कहीं नहीं भेजी। तो यहाँ पे लोगों को भी वही ना, berlin wall एक सबसे बड़ा एक चिंगारी थी जिसने पूरी आग फैल गई, ठीक है। berlin wall एक ऐसी चिंगारी थी जिसने पूरे जो सोवियत के पास नेशन थे सब जगह आग लगा दी। पड़ोसी में, पड़ोसी अगर इतना ज्यादा, पड़ोसी बहुत टाइम से, मान लीजिए कि एक मोहल्ला है, वहाँ पे बहुत वक्त से लोग गुलामी में रह रहे हैं और एक घर को आजादी मिल गई, तो पड़ोस वाले क्या बोलेंगे, उसको आजादी मिल गई, मुझे क्यों नहीं मिली। यही हो रहा था सोवियत में, यही हो रहा था पोलैंड और चेकोस्लोवाकिया में। जैसे ही berlin wall ढही, यहाँ पे यूएसएसआर ने बोला जैसे ही जर्मनी एक हो गया, हम भी आजादी लेंगे, चेकोस्लोवाकिया हम भी आजादी लेंगे, हंगरी हम भी, हम सब आजादी लेंगे। और देखते ही देखते 1991 में हर कोई आजाद हो गया। तो ये कहानी थी berlin wall की। अब अगले लेक्चर में हम डिसइंटीग्रेशन ऑफ यूएसएसआर देखेंगे। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.